यमा ने अपने दो मोडल R15 V3 और MT15 के प्राइज में बदलाव किया है रखी और अभी उल्ड वाले प्राइज से और अभी वाले प्राइज में कितना अंतर है और साथ ही आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा कि ये प्राइसिप यही दो मोडल में ही क्यों चेंज किया गया है तो दोस्तों ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं मेरा नाम रजत है और आप देख रहे राइड विद बाइक यमा ने R15 V3 और MT15 के प्राइस को इंक्रीज कर दिया है यमा की ये दोनों मोडल काफी पोपलर मोडल है यमा का कहना है कि ये प्राइस बाइक पे लगए स्टिकर का है अब आपको इन दोनों बाइकों में पहले से जादा प्रिमियम कॉलिटी का इस्टिकर देखने को मिलेगा वहीं प्राइसिंग की बात करें तो यमा R15 V3 के मोडल में 80,000 रुपे को बढ़ाया गया है मेकनेकली कोई भी चेंज नहीं किया गया है तो चलिए बात कर लेते कलर वाइज ओल्ड प्राइस और न्यू प्राइस कितना है और दोनों में कितना अंतर है पहले और नए वाले प्राइस में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा और जो न्यू प्राइस है आपको यह बाइक मिलेगा एक स्वरूम एक लाग चौन हजार छे सुरूपए जो इसका जो डिफ्रेंट है वो अड़ायजार रुपए का डिफ्रेंट है वहीं मेटैलिक रेट का भी अब देख सकते हैं एक लाग बावन हजार रुपए ओल्ड प्राइस था जो न्यू प्राइस है वो एक लाग चौन हजार छे सुरूपए है इसमें भी अड़ायजा रुपए का आपको फरक देखने को मिल जा रहा है और जो रेसिंग ब्लू है उसका ओल्ड प्राइस था एक लाग चौन हजार दो सुरूपए है और जो न्यू प्राइस है वो एक लाग पच्पन हजार साथ सुरूपए है इसमें भी अड़ायजा रुपए का अंतर देखने को मिल रहा है वही डार्क नाइट का प्राइस देखे ओल्ड प्राइस था एक लाग चौन हजार दो सुरूपए है और अभी जो न्यू प्राइस है वो एक लाग चौन हजार साथ सुरूपए है तो ये चार कलर वाइस इसमें अड़ायजा रुपए का बड़ोत्री किया गया है यमा के तरफ से वही अब यमा एम्टी 15 के प्राइसिंग और डिफ्रेंट के बारे हम बात करें तो मेटलिक ब्लेक का ओल्ड प्राइस था एक लाग चालिस जार नो सुरूपए है और जो अभी निव प्राइस है वो एक लाग पैतालिस जार नो सुरूपए है तो वही अंतर का बात करें तो यहां पे सीधे पांच जार रुपए का आपको अंतर देखने को मिल जाता है तो दोस्तों यह थे आरओन फाइब वी त्री और एंप्टी फिप्टीन के ओल्ड प्राइस और दोनों प्राइस दोनों मोडल के लाग पैतालिस जार नो सुरूपए है तो इसमें आपको 4000 रुपए का अंतर देखने को मिल रहा है तो दोस्तों यह थे आरओन फाइब वी त्री और एंप्टी फिप्टीन के ओल्ड प्राइस और न्यू प्राइस और दोनों मोडल के प्राइस में डिफ्रेंड अब बात करें तो यह जो प्राइस है जो न्यू प्राइस है यह X-ROM प्राइस है अब इतने रुपए की X-ROM बाइक है आपको मिलने वाले है दोस्तों और एक बात यमा ने रिसेंटली एपजेट एक्स को लॉंच किया है जिसमें वाइक कनेक्ट एप के जरिये ब्लूटूथ का उप्सन मिल जाता है वहीं कंपनी ने भी बोला है कि R15 V3 और MT15 में बहुत जल्द वो ब्लूटूथ कनेक्टिबिटी का उप्सन देंगे जिसके वज़ा से इसमें और थोड़ा सा प्राइज इंक्रीज हो सकता है करीबन अब मान के चलिए कि 2-3,000 रुपे कुछ टाइम बाद और ये महेंगी होने वाली है बाइक यह चोटा सा अपडेट आप सभी के साथ सेयर करना था और ऐसे ही बाइक रेलेटेड न्यूज या अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लिजिए क्योंकि यूटूब से पहले मैं इंस्टाग्राम पे अपडेट कर देता हूँ